Very good morning all my dear students. बहुत टाइम लगा एंड एज सच मैंने पहले ही आपको बताया था कि टाइम लगना ही है। कितने सेंटर्स पे दोबारा री एग्ज़ाम होना है, इसका डिसीज़न लेना वॉज वेरी टफ जॉब। जो छः सेंटर्स की बात हुई है जिन पर री एग्ज़ाम होना है, हो सकता है कि एक दो एग्ज़ामिनेशन सेंटर छूट गए हों या उससे भी ज़्यादा छूट गए हों। बस बात इस बात की है, जहाँ से आवाज़ें ज़्यादा उठीं वहाँ पर ये दोबारा से री एग्ज़ाम होने की बात आ गई है। चलिए खैर, मैं इस पर ज़्यादा नहीं बोलूँगा। अब आप देख सकते हैं कि आपके सामने लिखा हुआ है कि कब आप चैलेंज कर सकते हैं एंड कब आपका फाइनल एग्ज़ामिनेशन का रिज़ल्ट आपको दे दिया जाएगा। तो चैलेंज करने का पैसा भी लिखा हुआ है, वक्त भी लिखा हुआ है और कैसे करना है वो भी लिखा हुआ है, और कब आपकी आंसर की आ जाएगी, कब आपका फाइनल रिज़ल्ट आ जाएगा, ये सब कुछ आप देख सकते हैं। सो ऑल द बेस्ट. आप आगे क्या डिसाइड करना है, कैसे करना है, आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, इन सब बातों को आप देख लीजिए जिससे कि देर ना हो जाए। चलें फिर मिलेंगे पढ़ते पढ़ते। All the best.